सिली प्रिखन में आजरविवार को वजरपात की चपेट में आने से मवेशी की हुई मौत मालिक ने मुआवजे की मांगी सिली के घागरा में आजरविवार को हुए एक वजरपात की चपेट में आने से भूबनेश्वर महतो की गाई की मौत हो गई जानकारी के मुताबिक गाई नदी के किनारे चरने गई थी उसी समय घटना घटी मवेशी के मालिक ने घटना की सूचना आंजल कार्याले को दे कर मुआवजे की मांग की है सिली प्रखन में आजरविवार को सरकदुर घटना में दो यूअक गंभी रूप से घायल सिली बुंदू मार्ग लोवादाक के समीब सड़कदुर घटना में दो यूवक गंभी रुप से घायल हो गए घायलों को अस्थानिक रामिनों के सहयोग से सिली अस्पताल पहुंचाया गया है जहां से उनके परिजन बहतर इलाज के रिए सिंखपूर नर्सिंग होम ले गए जानकारी के मताबिक बंता निवासी पारसकुमार मुंडा वसुनाई सुनार मोटर साइकल से सिली से अपने घर की और जा रहे थे इसी क्रम में लोवादाक के समीप वीपिर दिसा से आ रहे ट्रक के पास लेने के क्रम में संतुल अनबिगरने से मोटर साइकल सड़क की नारे लगी बेरिगेटिंग से जा ठकराया जिससे दो युवक गंभी रूप से घायल हो गए सिली प्रखन में विजली विभाग रेलवे करमचारी का विदाय समाहरो का आयोजन किया गया बजली विभाग के मुख्य कार्याले अधीक शक से लिमुरी रेलवे कर्मचारी खेतरी लाल का वदाय समाहरो आयो जनर रेलवे स्टेशन परिशर के वदुत समाहिने कार्याले में किया गया खेत्री लाल आवकास प्राप्त होने को लेकर कार्याले परिशर में कर्मिचारियों के द्वारा वदाय समाहरों का आयोजन रखा गया वदाय समाहरों को संबोधित करते वे फोर में सौरब मिस्रा ने कहा कि रेलवे की परिपटी है कि हम सब को एक ना एक दिन आउकास प्राप्त करना ही है इससे मनुश्य को घबराना नहीं चाहिए बलकि आउकास प्राप्त होने के उपर अप्रे परिवार के साथ मिलकर अंतिम समय तक सुख में जीवन व्यातीत करें और आसा है और अफेक्षा करते है वही खेतरी लाल ने कहा कि 38 साल रेलवे की सेवा करने के पस्चात मुझे आप लोगों के पास से जो प्यार मिला है इसे मैं कभी नहीं भूला पाऊंगा इस दर्म्यान हमसे जो भी भूल हुई है उसे माफ करते हुए शमा करेंगे समाहरों के दौरान सभी ने उन्हें उपहार भी दिये इस मौकिपार फॉर्में सेवा सौरबिल मिश्राव बीके यादव संजय कुमार राय एन एस प्रशाद ओम प्रकास वजय हेम रोम समेत पारवती देवियादी मौझूद रही सिली प्रखन में आजरविवार को रूट सेट में वित्य साक्षार्ता प्रासिक्षन समापन किया गया संस्थान में प्रमान पत्र भी दिया गया सिली रूट सेट संस्थान सिली में च्छ दिवस्य वित्य साक्षार्ता प्रासिक्षन का समापनाच किया गया प्रासिक्षन आसोक कुमार इवं वाईरियस संकाया निलकुमार के प्रसिक्षों के बीच प्रमान पत्र वीद्रन कर किया गया। प्रसिक्षन में जिले के विभिन इलाके के कुल 35 प्रसिक्षों ने भाग लिया। इस मौके पर संस्थान के जगदीस में तो महेश रोहिदास समेत अन्ने लोग शामिल हुए। सिली प्रकंड में संबान समाहरो कारेक्रम का आयोजन किया गया। आध्यक्ष वीना चौधरी को फूल माला एवं अंग वस्तर दे कर समानित किया। मौके पर वीना चौधरी ने कहा कि यह हमारी नहीं बलके पूरे शेत्र की जनता की जीत है। पार्टी प्रमुक सुदेश महतो द्वारा आप सबों के विश्वास के साथ हमें चुना गया है। इस पर मैं खराउतरने का प्रयास करूँगी। मुझे अपने चुना है। आपको आगरा नहीं आदेश करना होगा। मैं आपकी बेटी वबहन हूँ। आपका बहुत प्यार के लिए आभार व्यक्त करती हूँ। कारेक्रम का संचॉलन सुनील सिंग ने किया। मौके पर लक्ष्मी नारायन स्वरूप, अनुप महतो, ससी सुनार, समेत आजसु के कारेकर ताज सामिल रहे।